बहुत स्वागत है आपका डॉक्र गुलेरी आवीपी नियूस पर अगर हम वैक्सीन की बात करें तो हमें दो तीन चीजें समझनी चाहिए पहली चीज यह है कि जो वैक्सीन आई है उसमें पूरे सेफ्टी और एफिकेसी का डेटा जो है वो रेगुलेटर ने देखके ही उसको प्रूव किया है दूसरा सिचुएशन यह है कि हम पैंडेमिक मे होते हैं तो हम यह कहते हैं कि हर एक वैक्सीन चाहिए वो फाइजर की हो मडोना की हो या हमारी सीरम इंस्टूट की भारत बायोटेक की हो उसका फॉलो आप 6-9 मेने होना चाहिए साल पर होना चाहिए तब ही पता जलेगा कि वैक्सीन की एफिकेसी कितनी है आपकी इम्यून हो रहा होगा लेकिन अगर हमें इस pandemic से बाहर निकलना है अगर हमें लोगों की जान बचानी है अगर chain of transmission रोपना है अगर हम यह चाहते हैं कि हमारी economy वापस आए स्कूल खुलें लोग अराम से अपने चुटियों पे घुमना शुरू करें तो यह सारे चीजों के लिए हमें अपने रेगूलेटर्स पे विश्वास करके वैक्सीन लगानी चाहिए क्योंकि वैक्सीन लगाके ही हमारे cases कम होंगे लोगों में protection आएगी और हम अपनी जिन्दकी जो है वापस पट्री पे लाप आएंगे सर डेटा पर मैं और सवाल आप से पूछूँगा लेकिन सबसे पहले हमारे धर्शकों को यह बताई क्योंकि कल आपने खुद vaccine लगवाई है तो उसका कैसा असर आप महसूस कर रहे है कोई side effect आपने महसूस किया या कुछ सब कुछ ठीक है बिल्कुल ठीक हूँ आपके सामने बैठा हूँ कोई side effect नहीं है कोई पुखार नहीं है injection site पे कोई दर्द भी नहीं है और ना और कोई हरारत है और मैं सब लोगों को यही विश्वास दनाना चाहता हूँ कि आप बिना बिना घवराय वैक्सीन लगाने आएं कोई ऐसे घवराने की बात नहीं और पूरा वहां पे arrangement है कि अगर आपको कोई घवराट हो या कुछ हो तो वहां पे डॉक्टर भी मजबूर प्रेजेंट है और पूरा आपका जो है मॉनिटरिंग की जाएगी इसलिए घवराय नहीं मैंने जो भारत बायूटेक की जो हमारे कुछ बनी हुई खि वेक्सिन उसको मैंने कल लगाया था जी और को वैक्सिन पर अभी भी सवाल उट्रह जारें सै थर्ड फेस के डेटा के ट्राइल को लेकर कहा यह जा रहा है कि जो वैक्सिनेशन अब हो रहा है उसके आधार पर डेटा जुटाए जाएगा बार बार इस तरह के सवाल उठाये पर फेसं के बात करें और को एक्सीन के बात करें पर देखे हैं सक को बडाइकसीन का देट देटा पर हमारे प Informate Studies का है जो फेस्स फेस सेडिक अर फे मराथ को हैं जो फेस त्रायल का एंचेट ंनुडरी कि हमारे कर आपus चोबिकर ठीक्टिप तो अच्छी आंटीबॉडी टाइटर था उसमें, तो इस बेसिस पे हम महारे काफी लोग को ये विश्वास है कि ये वैक्सीन जो है, ये कामयाब है और इसका असरदार रहेगी, लेकिन आपकी बात ये सही है कि अभी हमें फेस्ट्री डेटा के लिए और डेटा चाहिए, फ दुनिया की बात करें, योरप की बात करें, यूके की बात करें, अमेरिका की बात करें, वहाँ पर केसिस एकदम बढ़ रहे हैं, पचास से साथ हजार केसिस यूके में रोज आ रहे हैं, छोटा वो तो एक छोटा देश है, उसमें साथ हजार केसिस रोज आना एक बहुत ब बढ़ जाएं और जो वैक्सीन के हमें लगाने का एक विंडो अपर्चुनिटी था उसको हम खोदें क्यूंकि वैक्सीन के दो शॉर्ट लगने हैं दो शॉर्ट के दो हफते बाद हमें अच्छी इम्म्यूनिटी मिलेगी इसलिए अगर हम आज वैक्सीन लगाएंगे तो आल बारट वैक्सीन की कितनी है वो चाहिए मोडर्ना हो फाइजर की वैक्सीन हो उसकी एक बात है बारत में को भी शील्ड को वैक्सीन को लेकर लेकिन बार बार हमारी संट्रीट है मों विश्वास जिताती रही कि एक सवाल ने को पुई सब कुछ पर्फेक्ट्टी हो के फिर इस तरह के सवालों का मतलब क्या है और पब्लिक को कैसे संजाएंगे सब्सक्राइब मैं तो यह कहूँगा कि आप अपने साइंटिस्ट अपने रिसर्च और अपने रेगूलेटर्स पर विश्वास कीजे जो इन्फोडेमिक है या सोशल मीडिया में जो यह ड्राने वाली न्यूस फैलरी है इस पर ना जाएं अच्छे जो अथेंटिक साइट्स हैं चाहे वो ड साइटिस्वाइब करें आपको तब भी कोई डाउट हो एक्सपर्ट से आप बात करके अपने पूरी डाउट को हटाएं लेकिन वैक्सीन जो है एक यही एक माधियम है जिससे हम आगे बढ़ पाएंगे कोविड-19 के लिए अभी हमारे पास कोई गुड एंटिवाइरल ड् लेकिन हम इन सब को तब भी दे रहे हैं अपने अपने देश को पैंडमिक से बाहर निकालना चाहिए और अगर हमें यह करना है तो सब को आगे आके वैक्सीन लगाने लगानी चाहिए तब ही हम चेन और ट्रांसमिशन को रोख पाएंगे लोगों को पोटेट कर पाएंगे सर मुझे एक बात बताएंगे टीका लगाने वालों में कुछ लोगों में माइनर से जो सिम्टम्स हज़र आ रहे हैं एम्स के भी एक जिन वरकर को लगाया गया वैक्सीन उनको भी बाद में हॉस्पिटल में एडमिट करा रहा पड़ा कुछ उनमें भी साइड इफेक्स है है तो उसको लेकर आप क्या कहेंगे ज्यादा तर लोगों में जो साइड एफेक्स हैं माइनरी होते हैं वैसे तो साइड एफेक्स बहुत कम लोगों में हैं मैं आपके सामने मुझे तो कोई साइड एफेक्स नहीं है पर कुछ लोगों को एक दो दिन के लिए बुखार हो स तो उन लोगों को हम आदे घंटे के लिए अबसर्व करते हैं और जैसे आपने कहा कि कल हमारे जो एक सेक्योरिटी गाड था उसको जब टीका लगा और वह लास्ट फेज में लगा था क्यूंकि वह आखिर में उसकी बारी आई थी तो उसको पंदराभीस मिनिट के बाद और उसे वह ठीक भी हो गया लेकिन अमने यह सोचा कि क्यूंकि वह बहतर रहेगा हमारा ही एक वर्कर है रहाम उसका पूरा दिहान रखें तो ओरनाइट हमने उसको अपने होस्पिटल में मिट कर लिया observation के लिए अब वह ठीक है और हम यही प्लान कर रहे हैं कि कुछ देर म घर भीज़ते तर यह मैं समझना चाहूंगा आपने भी को वैक्सिन का टीका लिया था और जो शक्स के बात कर रहे हैं उनको भी को वैक्सिन का टीका दिया गया था लेकिन असर दोनों पर अलग अलगे सथ क्योंकि हर एक का बाड़ी का इम्यून सिस्टम अलग है और कईयों को अलर्जिक टेंडिनसी होती है तो हमारी जब हम इंजेक्शन देते हैं तो इंजेक्शन में एक तो एंटिजन है उसके साथ उसकुछ और चीज़ें आड़ की जाते हैं कि एंटिजन स्टेबल हो कुछ पर रिजर्वेटेब भी आड़ किया जाते हैं कि टीका जो है कुछ टाइम पर चले तो हम किसी को भी उस किसी चीज जो टीके में डाली गई है उससे अलर्जी हो सकती है हम आम दवाई लेते हैं जैसे माननो बुखार की दवाई ली हमने परसितरमॉल कई लोगों को बुख एक वैक्सीन जो पहले भी हमारे पास वैक्सीन आती थी चाहिए इंफ्लूइंजा की बात करें या बच्चों की वैक्सीन की बात करें तो कुछ लोगों में उससे अलर्जीक रियाक्शन हो सकते हैं क्योंकि उसमें जो चीजें डाले गई हैं प्रॉडट्स डाले गई हैं चाहि वो प्रिजर्वेटिव हों चाहि और चीजें हों जिससे वो यक वैक्सीन स्टेबल रहें उससे कई लोगों को रियाक्शन हो सकता है तो यह भौने वाली बात नहीं यह वैक्सीन का epatanских नमल प्रॉसेइस है कि कई लोगों को उससे लिजिक रैक्शन हो सकती है इसके बात मेरे एक सवाल मेरे मन में है और बहुत सारे लोगों के मन में होगा कि एगर मैं गवाक्सी लगवानी है या जो उप्लब्द होगी फो लगाना कोब को गशीन के साथ रहें और और अलग को मानिटर करना है, चाहे वो को वैक्सीन हो, या को भी शीलड हो. उसलिए भैक्सीन को बैक्सीन को मॉनिटराने कि फिस था हाइ. इतना हमारे से क्षेश सब्सक्ड्रा नहीं है. इसलिए जीवले करना है, वह पॉसिबल नहीं होगा हमको यह समयना चाहिए कि दोनों वैक्सीन सेफ हैं एफिकेशियस हैं अगर हमें इस पैंडमिक से निकलना है तो जो सिस्टम से जहां पर जो वैक्सीन मिल रही है वो हमें लगा लेनी चाहिए क्योंकि वैक्सीन अभी जो है कि जो और जो यह डॉक्र रेडिस लेबॉरेटरी की वैक्सीन आया भारवाली वैक्सीन भी हमारे देश में आ जाए तो हमारे पास सर्प्लस हो तो कोई भी सोच सकता है कि आप चार में से मैं एक सेलेक्ट कर लूँ मैंने यह लेनी लेकिन अभी वो सिचुएशन नहीं है अभी हम में वैक्सीन की कम ही है और हम चाहते हैं कि हम पैंडमिक से जल्दी से जल्दी बाहर निकलें तो जहां पर जो वैक्सीन मिल रही है मैं यही कहूंगा सब लोगों को कि आप वो लगा लीजिए वो सेफ हैं वापको प्रटेक्ट करेंगी इस पर ना जाएं कि यह साट हैं कि इसका भी कोई मतलब नहीं है सर मुझे बात बताईए सब के मन में यह सवाल है कि वैक्सिनेशन हो जाने के बाद यह जो 28 दिन का पीरिड है उसमें किसी तरह के कोई हत्याद बरत नहीं है कुछ और करना है या वेट करना है कि जब हम दूसरा टीका ले लेंगे उसके बाद दो अफते के बाद जो तरह से आपने का इम्म्यूनिटी हमारी उस फेज में आ जाएगी जहां होनी चाहिए कि वैक्सीन रेलेटेड कुछ साइड इफेक्ट हो सकता है लेकिन अदर्वाइस हमें ऐसे कोई एतियात बरतने की जुरूद नहीं है कि कुछ यह नहीं खाना या वो नहीं खाना या इस तरह के अक्टिविटीज नहीं करनी हम पूरे नॉर्मल डे टुडे में एंटिवाडी जो है और जो सेल मीटेटी इम्यूनिटी है वो एकदम हो जाएगी लेकिन उसके बाद भी यह ज़रूरी है कि हम अपना कोईट अप्रोप्रेट बहेवियर रखें हमास लगा के रखें हाथ दोएं और दो गस की दूरी बना के रखें अब उसका कारण क्य नहीं होगी हमें वैक्सीन लगी हमारे बॉडी में अच्छी एंटिवाडी बन गई जब भी हमें किसी पेशिंट के संपर्क में जिसको कोविड है हमारे शरीर में अगर कोविड कोरोना वाइरस आएगा तो हमारे जो एंटिवाडी बनी है हमारे शरीर में वो वाइरस को आ हमारे बाडी में replicate किया लेकिन आगे बढ़ नहीं पाया क्यूंकि हमारी immunity अच्छी थी उस दुरां यह हो सकता है कि हम औरों को infection दे सकते हैं हमें serious infection नहीं होगा लेकिन हम infectious हो सकते हैं और अगर हमारे वैक्सीन के बाद भी अपने परिवार वालों को और अपने और जो अपने करीब लोग है उनको प्रोटेक्ट करने के लिए ये ज़रूरी है कि हम अपना मास्क लगा रखें दूरी और दोगस की दूरी रखें जब तक ऐसी स्तिती नहीं आती कि हम कहें कि हाँ सब लोगों को वैक्सिन लगी आया इतने लोगों को वैक्सिन लगी कि अब चेन ऑफ ट्रांसमिशन रुख गई है अभी वो स्तिती नहीं आई इसलिए वैक्सिन के बाद भी हम सब को अपना मास्क और दो गस की दूरी जो है वो बना के रखने होगी सर कल जो तरह से पूरे देश में वैक्सिनेशन हुआ उसके पहले ड्रायरा नम कर चुके थे तो उस जो पूरा प्रोसेस था कल का उससे कितना संतुष्ट है आप क्योंकि तमाम जगों से आपके पास भी अपडेट्स और इंफोमेशन पहुँच रही हुए प्रोसेस तो बहुत अच्छा है रहा कल एक लाख नबे हजार से ज़्यादा लोगों को वैक्सिन लगा है वो एक बहुत बड़ा नमबर है और हर जगा पे टीका लगने में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई अब इसको सस्टेन करने का चैलेंज है कि हर रोज हम इसको कर पाए को हम इसको आगे बढ़ाए क्योंकि ऐगर हमने अपने सारी जनता को वैक्सिनेट करना और पहले फेस में तीस करोड लोगों को करना है तो इस वैक्सिनेट कर पाएं तब हम जल्दी से इस पैंड़मिक से निकल पाएंगे थोड़े बॉत बीच में होंगे हरे एक प्रोग् management की बात हूँ वो हर एक अलग लग सेंटर में कुछ थोड़ी बहुत problems होगी पर मुझे पूरा विश्वास है कि जैसे हमें और experience मिलेगा हम रोज vaccine लगाएंगे तो कुछ दिनों में ये सारा smoothen out हो जाएगा सर मुझे एक बात बताईए जैसे जिन लोगों को पहले फेज में वैक्सीन लग गई अगर कोई side effect जो तरह सम पहले भी चर्चा करें थे किसी भी तरह का side effect उनमें दिखाई देता है तो उसका कोई दूसरे dose पे कोई असर नहीं पड़ता इसलिए आपको जो भी थोड़े side effect होंगी उससे घबराएंगे आपके जो दूसरे dose की date है वो ससाब से change नहीं होगी आपको उसी time आके अपना दूसरा dose भी लगा लेना चाहिए सर मुझे एक बात और बताईए एक लाख नबे हजार लोगों का कल vaccination हुआ जिस तरह से आपने खुद बताया हम उम्मीद कर रहे थी कि करीब तीन लाख लोगों का vaccination होगा तो यह जो हम कमी देख रहे हैं यह क्या technical issues है या अभी इसको और गती देनी पड़ेगी हमको अपने vaccine लगाएंगे थोड़ा उनको reassurance हो जाए तो मुझे लगता है कि अब लोगों को यह reassurance हो जाना चाहिए कि अब लोग vaccine लगा रहे हैं तो वो भी आ गए हैं दूसरा कुछ logistic issues भी हो सकते हैं क्योंकि पहले दिन वो app यूज हुआ कई लोगों को उसका पूरा information नहीं मिली या पूरी तरह से उसको समझ नहीं पाए तो आस्ता आस्ता यह जो चीजें यह ठीक हो जाएंगी और मेरा यह मानना है कि अगले कुछ दिनों में इसका number जो है आस्ता आस्ता बढ़ेगा और हम जो है अपने target को achieve कर पाएंगे शुरू में एक दो दिन में तो कुछ problems हर एक program में की रहती हैं तो यह सौट आट हो जाएंगी जैसे मान लीजे कि मुझे vaccination करवाना है मुझे टीका लगवाना है लेकिन किसी वज़े से मैं miss कर जाता हूं नहीं पहुंच पाता हूं तो उसके बाद अगर मुझे उसमें registered होना है और फिर से टीका लगवाने के पूरे process को करना सकते हैं तो अगर आप किसी कारण वर्ष टीका वाले साइट पर नहीं पहुंच पाते हैं मान लोग कुछ प्रॉब्लम हो जाए तो आप अपना जो एप है उस पर रिजिस्टर कर सकते हो कि आप नहीं पहुंच पाए आपका ये टाइम था तो आपको एप में फिर से एक न अगर कोई किसी कारण वर्ष उस दिन टीका नहीं लगा पाया तो वो फिर उसको अगलाग डेट मिल जाएगी अगर कोई एक दम टीका रिफ्यूस कर देता है कि मैं टीका नहीं लगाना चाहता हूं फिर उसका नाम जो है वो लिस्स से हटाया जाता है ओके दोनों बाते बहुत अहम जानकारी है बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए डॉक्टर गुलेडिया और तमाम सवालों के जवाब देने के लिए